जै जै श्री राम जै जै हनुमां भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर पसंग आता है सुन्दर काल का जी हां यह सुन्दर कान परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेका नेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कान को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रभूश्री राम जी की कृपाएं फ्राप्त होती तो आईए पवित्र पावन सुन्दर कान का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भक्तवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुन्दर बगतों सुन्दर कान्ड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर बगतों सुन्दर कान्ड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर मा सीता को खोचते खोचते श्री हनुमान जी अंगत जामवंत जी और अन्य वीर सागर तक पर आप पहुँचे हैं जामबंत के याद दिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुए श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुर्सा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती हैं उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं के क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती हैं मारी लात मुष्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ अनुमत से वो बत लाई हनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है लंका भी तर हनुमत आए अखियां फिर चोंधाई है सीया मा का पता न पाए सीया मा का पता न पाए पहरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती है सत्य जानने हे तू वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीषण को पाते है दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोक बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुद्रिका देकर उनका संदेश देते हैं और मासीता से वादसल्य और ढेर सारे बरदान प्राप्त करते हैं मासीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेग नाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन क्रोध में आजाते हैं तेल पोरी पट बांध पुनी फिर पूँच में आग की लगवाए अनुमत ने भी राम बोलके सारी लंका जलवाई गूंज रहा लंका में देखो हाँ गूंज रहा लंका में देखो भगतों जैश्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दक तो सुन्दर कान है श्रीहन मत की लीला आउता करता ये गुण गान है रामायन में सबसे सुन्दक श्रीहन मान जी ने जै जै श्रीराम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्रीराम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विभीशन की कोटिया को छोड़ सारी लंका जलकर राख बना दिया समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सनमुख फिर आते है और निशानी स्वरू उनकी चूडा मनी लेकर जै श्रीराम का उधोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्रीराम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को प्रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अब प्रभू की सेना सागर्तट पर आप पहुची है तीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना श्रीराम ने अगनी बाण फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांग ली सागर ने और ये उपाय थे पतलाएं नल और नील के हाथों सागर पर से तू तो बंधवाएं शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्रीराम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर अम तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध राम सेना लंका तटपरा पहुँची रामन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिली थो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेतरत्व लक्षमन जी कर रहे है दोनों योधाओं में घंघोर भयन कर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्षमन जी को मुर्चित कर दिया विभीषण के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्ध सुषेण को लियाए वैद्ध जी के बतायनुसार श्री हनुमान जी पवनवेग से उड़कर हिमालय परवत स्रंकला से संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आँसू भक्त और भगवान के आँखों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तों सुन्दर गान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर रावन और राम जी के बीज घंगोर युद्ध हुआ भगतों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योध्धाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक-एक मन का तोड़ता जाता है और उसे भेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोधवे विभीषण के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पतीने हसी उलाई आखों आसु भर आई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सब को करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ नहोगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों वस्ते प्रभुश्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर उग तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर